दोस्तों, डंकी फिल्म ने इतिहास बना दिया। आज चौथे दिन इस फिल्म की ताबड़तोड़ कलेक्शंस हुई है। वैसे दोस्तों, कल मैंने वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि इस फिल्म ने मजा तीन दिन में ही डेढ़ सौ करोड़ से ऊपर की कलेक्शंस कर ली है। और दोस्तों, अब कंफर्म रिपोर्ट्स भी आ गए हैं कि तीन दिनों में ही इस फिल्म ने एक सौ सत्तावन दशमलव बाईस करोड़ की कलेक्शंस जो है वर्ल्ड वाइड कर लिया है। और ये तो दोस्तों मजा तीन दिनों का ही कलेक्शंस है। आज चौथे दिन क्या कलेक्शंस की है मैं वीडियो में आगे बताने वाला हूं और भी तमाम जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। उससे पहले आपको बता दूं कि चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फेसबुक पेज पर अगर देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर लेना। इससे होगा कि हमारी सारी वीडियो जो है आपको लगातार मिलती रहेगी। दोस्तों, शाहरुख भाई की तीन फिल्में 2023 में इसी साल रिलीज हुई, एक Pathaan फिल्म, उसके बाद Jawan फिल्म और ये डंकी फिल्म। ऑलरेडी Jawan और Pathaan फिल्म जो है ब्लॉकबस्टर हो चुकी है और अब जो है डंकी फिल्म जो है ब्लॉकबस्टर होता दिख रहा है। वैसे दोस्तों आप लोग नहीं जानते होंगे तो मैं एक चीज आपको बता दूं, Salaar फिल्म का जो कलेक्शंस है ना, जो कि अभी प्रभास की फिल्म आई है, उसकी जो कलेक्शंस आ रही है उससे भी आगे निकल गया है डंकी फिल्म। आप लोग शायद मजाक में ले रहे होंगे, लेकिन मैं सीरियसली बात कर रहा हूं। जी हां दोस्तों, आपने सही सुना, Salaar की कलेक्शन से भी आगे निकल गया है डंकी का कलेक्शंस। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है, डंकी फिल्म का जो तीन दिनों का कलेक्शंस है हिंदी का, वो 75 करोड़ रुपए हुआ है। और Salaar फिल्म के जो दो दिनों का ऑफिशियल कलेक्शंस है हिंदी का, मजा इकतीस दशमलव कुछ करोड़ है। तो दोनों ही फिल्मों की जो हिंदी लैंग्वेज की कलेक्शंस है उसमें डंकी फिल्म जो है काफी आगे चल रहा है। और ये मैं ही नहीं बल्कि बड़ी-बड़ी मीडिया रिपोर्ट्स कंपनी भी बोल रही है कि डंकी फिल्म जो है हिंदी में काफी आगे चल रहा है Salaar से। हाँ, ये बात अलग है कि Salaar की ऑल लैंग्वेज की कलेक्शंस जो है वो काफी हाई है, लेकिन अगर हिंदी की कलेक्शंस की बात कर ली जाए तो भाई साहब Salaar फिल्म से डंकी फिल्म काफी आगे है। हालांकि आप लोग अगर मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो आप लोगों को बेशक पता होगा, लेकिन कुछ लोग नहीं जानते उनको बता दें कि डंकी फिल्म के साथ साउथ इंडिया में बहुत गलत हो रहा है। कल मैंने वीडियो अपलोड किया तो उसमें बताया था कि हैदराबाद के एक नहीं बल्कि कई ऐसे सिनेमाघर थे जहां पर डंकी फिल्म का शो कैंसिल कर दिया गया, जबकि उस शो का टोटल टिकट फुल था और उस शो को कैंसिल करके उस शो के जगह Salaar फिल्म को चलाया गया। और जिन लोगों ने डंकी फिल्म का टिकट बुक किया था वो लोग काफी ज्यादा गुस्से थे। मैंने कल आपको वीडियो भी दिखाया था, प्रॉपर मैंने आपको वीडियो दिखाया था। और ये एक ही जगह से ऐसा हुआ है ऐसी बात नहीं है, साउथ के कई ऐसे सिनेमाघर है जहां पर ऐसी खबर निकल के सामने आई है। मेरे पास और भी बहुत सारे जगहों की खबर आई है कि डंकी फिल्म का शो कैंसिल करके Salaar को चलाया गया। तो जाहिर सी बात है अगर ऐसी खबर निकल के सामने आएगी तो जाहिर सी बात है कलेक्शंस में भी गिरावट दिखेगा। हालांकि जितनी भी कलेक्शंस अभी डंकी फिल्म को लेकर आ रहा है भाई साहब बहुत शानदार है, और ऐसी खबर अगर नहीं आता तो जाहिर सी बात है और भी शानदार कलेक्शंस आता, क्योंकि ये एक सिनेमा घर का ऐसी बात नहीं है, कई सारे सिनेमा घर में ऐसा हुआ है जिसका वीडियो मौजूद है ट्विटर अकाउंट पर। ट्विटर पर आप जाके देखोगे, जिसको लोग अब एक्स बोलते हैं, वहां पे कई ऐसे लोग हैं जो कि वीडियो अपलोड किए हैं कि देखिए डंकी फिल्म को कैंसिल कर दिया गया है, Salaar को चलाया जा रहा है। तो ऐसा जो है साउथ इंडिया में फेस कर रहा है डंकी फिल्म। वैसे दोस्तों चलिए आप बात करते हैं कलेक्शंस रिपोर्ट की। सबसे पहले तीन दिनों का जो ऑफिशियल कलेक्शंस आ गया है डंकी फिल्म का, वो मैं आपको बता देता हूं। मेरे स्क्रीन पर आप देख सकते हो डे वन का टोटल जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस था वो अंठावन करोड़ था। दूसरे दिन पैंतालीस दशमलव चालीस करोड़ का टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस रहा था और जो तीसरे दिन का जो कलेक्शंस आया टोटल वर्ल्ड वाइड वो तिरपन दशमलव बिरासी करोड़ रहा। टोटल तीन दिनों में इस फिल्म ने एक सौ सत्तावन दशमलव बाईस करोड़ का जो है वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शंस किया। आप पूछोगे कि भाई साहब ये तो वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस है, इंडिया का नेट कलेक्शंस कितना हुआ है? तो दोस्तों इंडिया का नेट कलेक्शंस जो पहले दिन का उनतीस दशमलव बीस करोड़, दूसरे दिन का जो है बीस दशमलव बारह करोड़ और जो तीसरे दिन का जो कलेक्शंस आया है वो पच्चीस दशमलव इकसठ करोड़ का नेट कलेक्शंस आया है। तीन दिनों में इस फिल्म ने चौहत्तर दशमलव तिरानवे करोड़ की कलेक्शंस कर ली है। दोस्तों ये तो तीन दिनों का ऑफिशियल कलेक्शंस था। अब बात करते हैं आज की कलेक्शंस की, संडे की कलेक्शंस की। तो सबसे पहले संडे का जो एडवांस बुकिंग रिपोर्ट था, आज के दिन का जो एडवांस बुकिंग रिपोर्ट था वो बारह दशमलव साठ करोड़ का था। और वहीं दोस्तों आज की जो ऑडियंस ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट्स है वो भी शानदार देखी गई है कल के मुकाबले। यही नहीं दोस्तों, आज मैं बुक माई शो पे टिकट बुकिंग देख रहा था, हर जगह भाई फीलिंग फास्ट, कई सारे ऐसे सिनेमाघर थे आज हाउसफुल जा रहा था। करीबन आज जो है तीस हजार से ऊपर पर घंटे टिकट बुकिंग चल रहा था बुक माई शो पे। और यही नहीं दोस्तों, आज कई सारे ट्रेड एक्सपर्ट ने प्रेडिक्शन किया है कि आज चौथे दिन का टोटल कलेक्शंस जो है सौ करोड़ को पार कर जाएगा। और मेरे पास जो अभी अर्ली अपडेट्स आ गए हैं वो थर्टी करोड़ प्लस का आ गया है, जो कि मेरे स्क्रीन पर भी आप देख सकते हो। हिमेश भाई साहब की बहुत बड़े ट्रेड एक्सपर्ट हैं, पिंक विला में भी ये वहां पे जर्नलिस्ट का काम करते हैं और इनका कहना है कि आज संडे का जो कलेक्शन है वो थर्टी करोड़ प्लस आने वाला है। और जो हमारे पास रिपोर्ट्स आई है चौथे दिन की कलेक्शंस की, वो तैंतीस करोड़ रुपए की आई है। और वहीं दोस्तों अगर सिर्फ और सिर्फ चौथे दिन की अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस की बात कर ली जाए तो तकरीबन साठ से बासठ करोड़ रुपए जो है सिर्फ चौथे दिन वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस की है। और टोटल दो सौ करोड़ पार कर गया है वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस चार दिनों में। दोस्तों अगर पांचवें दिन की कलेक्शंस की बात कर ली जाए, कल की कलेक्शंस की, मंडे की कलेक्शंस की, तो भाई लोग कल है क्रिसमस, पूरे देश भर में छुट्टी है और कल भी भाई साहब शानदार कलेक्शंस होने वाला है। दोस्तों हमारे पास जो अब तक एडवांस बुकिंग रिपोर्ट आ गया है, जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं, सात करोड़ रुपए क्रॉस कर गया है एडवांस बुकिंग डंकी फिल्म का, ठीक है। और अभी भी एडवांस बुकिंग चल रहा है। तकरीबन पच्चीस करोड़ रुपए के आसपास जो है इसकी कल की कलेक्शंस रहनी चाहिए या उससे भी अधिक कलेक्शंस जा सकती है। और दोस्तों अगर Salaar फिल्म की अगर Box Office collection report की बात कर ली जाए तो मजा दो दिनों में Salaar ने दो सौ पंचानवे सत्तर करोड़ की वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शंस की है। और दोस्तों बॉक्स ऑफिस इंडिया की रिपोर्ट्स है, अभी कुछ देर पहले आई है, तीन दिनों में 400 करोड़ रुपए क्रॉस कर गया है बॉक्स ऑफिस पर वर्ल्ड वाइड, ऐसी रिपोर्ट्स आ रही है। भाई साहब मतलब तीन दिनों में 400 करोड़ कमा लिया। डेफिनेटली Salaar फिल्म जो है हजार करोड़ जो है पार कर जाएगा बॉक्स ऑफिस पर।